नमस्कार विद्यार्थी मित्रों सजीव स्रुष्टी नी अंदर आपड़े फर्स्ट पिरियाड नी अंदर थोड़ी माहीती मेडवी चुक्या छिए जेम के सजीवो शुँछे, सजीवो क्या रहे छे, केवा होई छे, केवा लक्षणो धरावे छे सजीवना लक्षणो विचे वाद करी, के बिन्नता सजीव प्रजेनन करे छे, विकास करे छे, व्रुद्धी करे छे प्रती क्रियाओ दर्शावे छे, ता सजीवोने एक चोकस नाम आपड़े जरुरियाद शा माटे उपस्तित थाई अने नाम आपड़े कई-कई पध्धती ओछे, लिन्यस्त्वारा आपड़े द्वी नामकरण पध्धती विशे आपड़े चरचा करी चुक्या, अने नामकरण आपड़े नियमों विशे आपड़े चरचा करी चुक्या, हवे आपड़े आगलवदी शुँ, अने वर्गी वर्गी करण शूँ छे अने कई रीते थाई छे तेना विशे आपणे चर्चा करी शूँ जो यह आपणे आपणी फर्स्लाइट वर्गी करण विशे वर्गी करण एटले के बधात सजीवनु नाम करण करवानु शक्य नपण होई जेती प्रथम कक्षाए सजीवनी अर्थ क पारक जूथ वेहें चिनी द्वारा शक्य बनावामा आवे आ कारिय पद्धती ने आपणे वर्गी करण तरीके ओड़किये चे एले कि आपणे घणा सजीवने जोतानी साथ है आपणे कई शक्ये चे कि आ वनस्पती ये छोड़ छे शुरूप छे व्रुक्ष छे कोई की किटक हसेत आपड़ेने उड़की शक्ये क्या किटक वर्गनू प्राणी चे उड़ी सके छे कद एनू नानू होई छे ननी पाखो दरावे चे वकेरे जिवा लक्षणोंने आधारे एनू नाम करण एडले के एनू जाती प्रजाती एन वैग्नानिक नाम सुधी आपणे न प्रुत करवानी सगवड भरेली कक्षाओनी व्यवस्था होई तेमोज किटलाक सरड ताथी निरिक्षण करी सकाई तेवा लक्षण उपर आधारीत होई छे में तपने कहिव ते प्रामाने के सजीवना लक्षण होजे आपने त्रात्मीक लक्षण जानता होई तो आपने हसे तो एक रियाते नई करतु हसे वनसपती हसे तो ए प्रचलन नई करती हसे प्राणी हसे तो ए प्रचलन करता हसे वनसपती स्वावलंबी हसे प्राणी यो परावलंबी हसे अवा जे प्रात्मिक लक्षणोंनी माही तियो छे ते द्वारा आपने दरेक सजीवनी जूत व तैनी साथेज आपड़े ते जुठना लख्षनों साथे आपड़े तरता जोड़ाई जाईएजए અહીપાનિષે વાદ કરીએ આલસેશ્યન કેછે અશ્થે નિયે જાતી જાતી ધસે ગેદે ગેથંશ્ય નીામੈત અહીજ્ય અ प्राणियों तो आ सजीवों ना अभ्यास माटे सुलप कक्षाओ पाडवामा आवेली छे अने आ कक्षाओ माटे वाइग्नानिक सब्द प्रयोजन तरीके आपड़े सब्द वर्गक वापरिये छे वर्गक ए जुदी-जुदी कक्षाओनू निदर्शन करे छे वनस्पतियोनू पन वर्गक बने छे घौँ पन एक वर्गक अच्छे तेजरीते प्राणियों, सस्तनों, कुत्राओ आब अध्धाज वर्गक ना विवित स्वरूपो छे आपणे जाणी है कि कुत्रू ओ इस सस्तन, सस्तन नों अर्थ थाई सएटले साथ है, अने स्तन एटले स्तन धारी स्तन धारी प्राणियों तमाम एन्ने आपणे सस्तन निद्द समाविस्ट करिये बले पचेनी अन्दर कुत्रा होई गाई होई, बक्री होई, मनुष्य होई, ये महाकाई, हाथी होई, आ बद्धानों समावेश आपने सस्तन वर्गनी अंदर करता होई ये छे, आथी प्राणियों, सस्तन, अने कुद्रा, जुदी जुदी रिते, जुदाद दस्तारे, जुदा जुदा वर्गा कोनी अंदर, आपने एमने रजू करता होई ये छे वर्गी करण विशे आपने चर्चा करिये तो अलग-अलग लाक्षण इकताओंने आधारे बध्धात सजीवोंने विवीद वर्गकोंनी अंदर वर्गी कुरुत करवा माँ आवे छे कोई पण सजोंनों जार आपड़े वर्गीकरण करिये छे, तो अलगलग लक्ष्णोंने आधारे, चोकस पधतियोंने आधारे अलगलग गृप मां आपड़े डिवाइट करिये छे वर्गी करण विद्ध्यानी जो चर्चा करिये तो वर्गी करण पद्धतीना अभ्यास ने वर्गी करण विद्ध्यातरीके ओडखिये छीए सजीवना कोश रचिनानी साथे साथे बाहिय औने आंतरीक रचिना विकास प्रक्रिया औने परिस्थिती की ये जानकारी खुबाज आवश्यक छे औने ते आधुनीक वर्गी करणना अभ्यासने आधारेज शक्य बंती होई छे कोई पन सजीवना वर्गी करण करवू होई तो तेनी अंदर लक्षणी करण, ओडख विदी, वर्गी करण, नाम करण, ए वर्गी करण अभ्यास माटी नी मूड भुरुत प्रक्रियाओ छे जे नी अंद लक्षणी करण एटले के ते सजिवना लक्षणों विशे आपणने माहिती होवी जोईए बाह ये लक्षणों परती ख्यालावो जोए कि वनस्पती छे के प्राणी छे वनस्पती छे तो ए छोड़ छे शुरूप छे व्रुक्ष छे कया प्राकार ना पुष्पो धरावे छे कया प्राकार नी वनस्पती छे बीज धरावे छे के नथी धरावती पुष्प धराण करी शके छे के नथी करी शकती लील छे, फूग छे, ये कोई बिजा प्रकानी वनस्पती छे अवा विशिस्ट लक्षणों जो आपणे जानता हो ये तो वनस्पती नुँ वर्गी करण शक्य बने जे तेथी प्रथम आपणे लक्षणी करण वीचे माहीती मिलवता होवा जोई त्यार बाद ओड़क वीदी, इले के तेनी ओड़क आइडेंटिफिकेशन आपड़े सरड़ता थी करी शक्ता होवा जोई के एक कया कक्षानी अंदर आपणे ने मुखी शक्ये, वर्गी करण, एनू क्लासिफिकेशन कई रीते करीशूं कया ग्रूप नी अंदर एने समाविस्ट करीशूं, ते एनू नाम कई रीते आपपू नौमेन कल्चेर करीते करवामा आवे छे ती, आ बधा लक्षणोंने आधारे, कोई पन सजीवनु वर्गी करण करवामा आउतु होई छे आपणे वाद करिये आपणू शर्वातनू वर्गी करण कया प्रकारनू हतु, तो वर्गी करणनी कोई नवी बाबत होती न थी, खास करीने पोताना उप्योग माटे, मानस जात हम्मेशा विवित प्रकारना सजीवो विशे जानवा माटे, वधुने वधु रस दाखवा म आवा बधा स्त्रोतों ने सोत्तों हतो, एले के एनुचे शर्वातनू वर्गी करण हतु, ते तेनी उप्योगीताने आधारे हतु, त्यारे एनने ग्णान के एवी कोई चीज वस्तुओ माटे नी भूग के हुँफ न हती, परन्तु ते पोतानी उप्योगीता, एने काई वस्तुओ नी जरूरी आच्चे, तेना आधारे ते प्रात्मिक कक्षानू वर्गी करण दरेक सजीवो करवानी शर्वात थाई हती, आपड़े हवे चर्चा करी सुन सिस्ट्रमेटिक विशे, सिस्ट्रमेटिक, मान्वी मात्र सजीवोना, जुदा जुदा प्रकारो औने विवित्ता वीशे, वधुने वधु जानमा माटे सर्वात्मा रस दाखावतो नो अतो, परन्तो जेम जेम तेनी साथे सजीवोना संबंधो केडवावा लाग्या, अने आ प्रकानी अभ्यासनी शाखानी पध्धती सर्ना विग्णारिटे सिस्टमेटिक तरीके धीमे धीम मेडवानों छे, कई वनस्पतीने खोराक तरीके उप्योग करी शके छे, आरी ते दरेक सजीवो साथे धीमे धीमे एना सब्बंधो विकस वाला गया, अने धीरे धीरे आ वर्गी करणनी एक पध्धती सर्नो विग्णान शरू थायू, एने आपड़े सिस्टमेटिक तरीक अने जेम जेम पध्धती सर्ना विग्णान वियाप वधतो गयो, तेम तेम, तेनी ओड़क विधी, नाम करण, अने वर्गी करणनों समावेश पन थतो गयो, आम पध्धती सर्नो विग्णान इस जीवो वच्चे ना उद्विकासिये संबंधो नो पन एहवाल आपे छे, दीरे-दीरे जेम के आपणे मनुष्य नी वाद करिए, तो मनुष्ये नुँ वैग्णानिक नाम होमो सेपयंज छे, तो होमो सेपयंज पहला पन केटला आई अलग-अलग मनुष्यो थाई गया, अने नी पहला वानर हो, जेने आपने एहू कई शक्ये, के आपना पूर्व जो वानर हता एव आपड़े चर्चा करता हो ये छे ता दिरे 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 वानर माथी मानव सुधीनी सफर एक उद्विकासी यो पगतिया छे जेनों अभ्यास्पन आपड़े सिस्टमेटिक द्वारा करी शक्ये छीए हवे आपड़े चर्चा करिशू वर्गी करणनी कक्षा ओवी से वर्गी करण ए मात्र एका की चरणनी पध्धती न थी परन्तु क्रम शह श्रेणी बध चरण दर्शावती पध्धती छे दिरे दिरे स्टेप बाई स्टेप वर्गी करण करवामा आउतू होई छे जो कक्षा बद्धी जिद्रस्टी ये वर्गी कृत व्यवस्थानों भाग होई तो आपड़े इने वर्गी करण कक्षा तरीके उडखिये छे एटले के जैनी अंदर तमाम लक्षणोंने समाविस्ट करिया होई तेवी कक्षा आवी बद्धी कक्षा हो जियारे भेगी बढ़ी जाई तो त्यारे आपड़े इने वर्गी करण नी श्रेणी एटले के टेक्सोनोमिक हिराची तरीके आपड़े उडखिये छे जेमा दरेक कक्षाने वर्गी करणा एक एकम तरीके संदर्भुमा लेवामा आवे छे परन्तु वास्ताव माते जेते हरोड ने निदर्शित करता होई छे औने तेना माटे टेक्सोन सब्द प्रयोजवामा आवियो छे वर्गी करणा कक्षाओ औने क्रम बद्द स्रेणीने आपड़े उदाहरन द्वारा समझी शक्किये छीए जेम के आपड़े किटागो विशे चर्चा करिये धारोके वंदो वंदो एक किटाक छे तो एनि अंदर आपणने त्रोण जोड सांधा वड़ा उपांगो देखाई छे उड़ी शके छे उड़वा माटे ते पांख धर आवे छे अवा विविद सामानियो लक्षणोंने आधारे ते जेते जुथोनू प्रती निद्व करे छे आम किटाकोमा जोवा माड़ता प्रत्यक्ष औने देखीता लक्षणों तरीके आपड़े एने उड़किये जे औने एने वर्गी गृत करिये छे संधी पादनी अंदर आवे संधी पादनी अंदर सामाटे ना मुक्वामा आवे आवे कारण के संधी एटले सांधा पाद एटले उपांगो सांधा वाड़ा उपांगो धराव तावाता ते थी तेमने संधी पादनी अंदर मुक्वामा आवे जेने आपड़े एक हरोड के कक्षा तरीके उड़किये छे सु आपड़े सजीवोने बीज्या जूथोना नाम आपी शक्ये तो ए नाम आपी एनने आपी सु कहीशू कक्षा तरीके उड़किये कक्षा ए आगर जता ए हरोडनों सुचन करे छे दरेक हरोड वास्तवनी अंदर वर्गी करणना एकम तरीकेज आपड़े उड़किये छे आ वर्गी करणना जे जूथो छे तेनी बाहिया रचनाने आधारे नई पड़ेना विसिस्ट जैवीक लक्षणों पण तेओ दर्शावता होई छे जेम जेम आपड़े वर्गी करण करता जईए तेम तेम सजीवना तमाम लक्षणोंने आवरी लेवा जरूरी बनी जेता होई छे बाहिया लक्षणोंनी साथे साथे तेना आंत्रीक प्राजेन ननीक लक्षणों वगेर इनो पण आपड़े समावेस्ट करवो पड़े छे ज्यारे आपड़े वर्गी करण नो अभ्यास करिये त्यारे स्रूस्टी, समुदाई, अथवा विभाग, वनस्पतीनी अंदर हो इता आपड़े विभाग गणिये अने प्राणी हो इता आपड़े समुदाई त्यार बाद वर्ग, श्रैनी, गोत्र, कूड, प्रजाती अने जाती आपड़ी कक्षाओना विकास तरफ आपड़े दिमेदी में दोरी जाईये छे आपड़े छेले प्रजाती अने जाती तरफ कुँचिये, इतले आपड़े वर्गी कराण सम्पूर्ण थायू गणी शकाई वनस्पती अने प्राणीनी अंदर समावेशित थता बद्धा सजीवों मा जाती ये साउथी निम्नकक्षाणों दरज्जों छे सवती अन्तिय दरज्जों छे निम्नककक्षाणों छे हवे आपड़े प्रश्ण थसे कि केवी रिते सजीवों ने अलग-अलग कक्षावों नी अंदर मुकी शकाई अवी जुदी-जुदी कक्षावों मा मुक्वा माटे व्यक्तिगत सजीवों जूथना लक्षणों नू आपड़ी पासे पायार नू ग्नान होँ जरूरी छे आवा लक्षणों ने स्वतंत्र रिते तेना जेवाज विजा प्रकारना सजीवों वच्चे नी साम्यता अने भिन्नताओ द्वारा ओड़क्फा माटे खुब जरूरी बनी जेता होई छे आपड़े जाती विश्य चर्चा करिये जाती सजीवना वरगीकरणना अभ्यास नी अंदर मूर्बुत साम्यताओ धरावता अपड़े जती तरीके गन्या करिये छे जाती नी अंदर सजीवना लक्षणों जेना सर्का लक्षणों चे तमामने भेगा राखमा में आउता उई छे विशिस्ट बाहिय रचना की या तफावतने आधारे एक जाती नजीक ना संबद धरावती जाती थी अलग थाई जाती होई छे जैम के आपड़े जो ये तो मेंजी फेरा इंडीका एटले के आमो सॉलेनम टुबरोजम एटले के बटाटा पैंथेरा लियो एटले के सी आत त्रोन विसे आपड़े चर्चा करिये आम बानू वैग्णानिक नाम मैंजी फेरा इंडीका बटार कानू सॉलेनम टुबरोजम अने सी नो पैंथेरा लियो तो अहीं जे पाचर लखवामा आवियू छे एटले के इंडिका, ट्यूबरोजम, अने लियो एने आपणे जाती तरीके उडखिये छे, जियारे आगर एटले के मैंजी फेरा, सुलेनम, अने पैंधेरा ए प्रजातीनों सुचन करे छे, अने ते हरोड के कक्षाना बीजा उच्चिस्तरनों प्रती निधित्व करे छे दरेक प्रजातीनी अंदर एक करता वधारे चोकस जातीयोते धरावी शके छे, जे अन्य सजीवो तरीके रजुथती होये छे जेनी अंदर बाहिय रचना कियो समान ताओ आपड़े जोईये, तो पैंथेरा, पैंथेरा नी एक जाती आपड़े जोई गया लियो, पैंथेरा लियो इटले के सी, अने पैंथेरा टाइगरीस इटले के वाग, आ बनने पैंथेरा प्रजातीनी अंदर ज आउती बे अलग अलग जाती हो छे एड़ले के वाग अने सी ते ओनी जाती अलग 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 छे पर अंतु प्रजाती सेम छे 15 प्रजाती नी अंदर सी अने वाग बन्ने समाविस्ट छे तेज रीते सोलेनम प्रजाती नी व्यात करिये तो सोलेनम नाइग्रम अने सोलेनम मैलन जेना सोलेनम पिलूडी नुँ नाम छे, जारे मेलन जेना एरिंगर नुँ नाम छे, तो नाइग्रम औने मेलन जेना बे अलग अलग जाती हो छे, परन्तु ते ओनी प्रजाती सेम छे, एले के सलेनम प्रजाती नी अंदर नाइग्रम औने मेलन जेना बे अलग अलग जाती हो नो समाविस क एटले के मानवी नुँ वैग्नानिक नाम होमो सेपियंस एम आपड़े उच्चारण करता होई ये छे हवे आपड़े आगर चर्चा करी गया ए प्रमाणे वर्गी करणना नियमों नियंदर आजे नाम आपपमा आवे छे तेमा द्वी नामी नाम करण एटले के आपड़े जोयू तो बद्धामा बब्बे नाम छे एटले के प्रथम नाम प्रजाती द्वीतिय नाम जाती प्रजाती नो प्रथम अक्षर क्यापिटल लेटर मा तो आपड़े जो ये मैंजी फेरा इंडी का सॉलेनम टूबरोजम पैंथेरा लियो एनी अंदर मैंजी फेरा सॉलेनम अने पैंथेरा प्रथम नाम क्यापिटल लेटर्स मा छे ज्यारे इंडिका, ट्यूबरोजम, अने लियो, ए त्रणे त्रण जे छे, ते स्मॉल लेटर्स नी अंदर लख्मामा आविया छे, अने जो लखी शूँत अंडरलाइन, अने जो टाइप करी सूँ, तो आपड़े इटालिक फॉंट नी अंदर टाइप करता होई ये छे, आपड़े प्रजाती तरीके सामानिय भार्षामा ओडख्ये छे, नजीक ना घाड संबन धरावती, जाती ओनू जूत, जेमके आगड़ आपड़े जोईू, पैंथेरा लियो औने पैंथेरा टाइप्रिस, जेनी अंदर लियो एटले सी, औने टाइप्रिस एटले वाग, स प्रजाती मा राखवामा आवे छे, आम नजीक ना लक्सन धरावती जाती ओ भेगी मड़ी ओने प्रजाती बनावे छे, आम आपड़े कई शक्किये के खुबद नजीक नो संबन धरावे, ए जाती ओ जारे भेगी मड़ी जासे, तो ए प्रजाती नी रचना करे छे, दाख 16 पेंधेरा लियो 15 पारडन अने 15 पेंधेरा टाइगरीस 15 पारड़स लपर्ड बिपड़ो 15 पुझ nutrition पार तो Chief गण अतेवी प्रजाती ऐसेईं 15 थै 15 पंद प्रजाती ए अन्य प्रजाती फैलिस करता जुदी पड़े छे, फैलिस ए बिलाडी नी प्रजाती छे, आम प्रजाती ए गणी बती जाती ओनों समावेश करती होई छे, प्रजाती पछे अपड़े आगण वधी शुँँ, कूड तरफ? अधारे वर्गी कृत करवामा आउतु होई छे, जैम के वनस्पती समुदाईनी अंदर सोलेनम, पिटुनिया अने धतुरो आ त्रणे जुदी जुदी प्रजाती ओ छे, अने आ त्रणे जुदी जुदी प्रजाती ओ होवा छे, ताते सोलेनेसी कूड नी अंदर ए अलग-अलग जाती ओ 15 प्रजाती मां समाविश्ट छे, जैरे बिलाडी ए फ्यालीस प्रजाती मां समाविश्ट छे, अने फ्यालीडी कूड नी अंदर समाविश्ट करवामा आविश्ट छे, एटले के बिलाडी एटले के एनि फ्यालीस अने 15 अब अनने अलग-अलग प निरिक्सन कर येतो थोड़ा लक्सनों बर्नेन नी अंदर समानता आपड़े जोई शक्किये छे आने थोड़ा लक्सनों नी अंदर ओ समानता आपड़े जोई शक्किये छे बे अलग-अलग कुडो नी अंदर तीवो विभाजित थाएली छे फैलीडी अने कैनीडी जे नी अंदर फैलीडी ए बिलाडी जारे कैनीडी ए बिजा सजीवो विशेनो कूड छे कूड पची आपड़े आगडवद्धिये गोत्र विशे अगण जोईगया आपणे जातियो भेगी मड़ी अने प्रजातिनों निदर्शन करियू अने कूड जेवी कक्षाओनी अंदर वर्गी कूट आपणे करिया छे सामान्य रिते गोत्र औने अन्य उच्च वर्गी करणी यह कक्षाओ ए सजीवना लक्षणोंने आधारे आपड़े ओड़कता हो ये छे केटलाक सर्खा लक्षणों धरावता कुडों जारे एक बिजासाते भेगा थाई जशे तो तेओ गोत्र नी रचना करे छे अने गोत्र एक कुड करता उच्च कक्षाणी श्रेणी छे कुड नी अंदर अन्य प्रजाती नी सापेक शे सर्खा लक्षणों ओची संख्यानी अंद जोवा मडता होई छे कॉन्वाल्विलेसी आपड़े वनस्पतीना कुडों विशे चर्चा करिये तो कॉन्वाल्विलेसी अने सोले नेसी आञविलेदि अलग अलग कुडों छे परंतो ते होना पुषपी है लक्समोनी अंदर घणी समानता होँ जोवा मड़े छे तैथी ते होने गोत्र पाली मोनी एलसी अंदर समाविस्ट करवा मा आविया छे गोत्र बन्नेनु सेम छे परंतु तेओना बन्नेना कूड अलग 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 छे सौले नेसी कूड औने बिजु कूड छे कॉल वन्वी नेसी जहरे प्राणी ओनी अंदर चर्चा करिये तो फैलीडी औने कैनेडी बन्ने अलग अलग कूड छे छता तेओनों एक अज गोत्र छे कार्नी वोरा तेनी अंदर तेओने आपड़े समाविस्ट करिये छी वर्गक नी आकक्षा नजीक ना संबंधित गोत्रनों समाविस्ट करेने आपड़े वर्ग तरीके उडखी आपड़े पहला चर्चा करी जाती विशे जातीयों जारे एक बिजा साथे भेगी मड़ी तो तेओने प्रजाती नुँ निर्माण करिये प्रजातीयों जारे एक बिजा साथे भेगी थाई तो कूड भेगा थाई अने गोत्रनों निर्माण करिये अने हवे जारे गोत्रों एक बिजा साथे संगठी थाई जाई छे त्यारे तेओ वर्ग नी रचना करता होई छे वर्गक नी आ कक्षा नजीक ना संबंदित गोत्रों ने समावे छे दाखला तरीके वानर, गोरिला, अने गिब्बन आ बधा प्राइमेटा गोत्र वाग, बिलाडी, अने कुत्रों आ बधा प्राणियों मासाहारी कौर्णी वेरा गोत्र माँ छे छत्ता पण तेओ नू वर्ग एकच छे एटलेके सस्तन अच्छे इलेके प्राइमेट अने कौर्णी वेरा बे अलग-अलग गोत्र ना सजीवों होआ छेता तेओ एककाज वर्ग सस्तन नी अंदर समाविस्ट करवामा आविया छे सस्तन आस्वे बीजापन घणा वर्गो धरावतु होई छे आगड आपड़े जो ये समुदाई हवे जयारे वर्ग एक बीजासाते बेगा था शे अने जे रचना थाई एनने आपड़े समुदाई तरीके ओड़किये छे सस्तनो ना वर्ग नी जो आपड़े चर्चा करिये तो सस्तनो नी अंदर मत्स्य मत्स्य एटले के अलग-अलग प्रकार नी माचलियोनो समाविस जे नी अंदर थाई छे अपड़े आगड़ना चेप्टरो नी अंदर एन वीस से डीट्यल मामा हीती मेडवीसू जे नी अंदर असति मत्सय अने कासति मत्सय होय छे यहनो समाविष करिये छे उभवाई जीवी उभवई एटले के बनने जीवी एटले के जीवन जे बन्ने जगियाए जीवन जीवी शके जमीन औने पाणी बन्ने उपर एले के देड का जेवा केटलाग सजीवो जे नुँ समावेस आपणे उभई जीवी नी अंदर करिये छे तो तेव सरीस रूप, सरी एटले साप, सरकी ने चाले ते वासताप, जे वासता जीवो जे ने आपणे शरीस रूप नी अंदर समाविस्ट करवा मा आव्या छे, त्यार बाद विहग जे आकाश मा उड़ी शकता होई, इंडा मुकी शकता होई, पोलू सरीर धरावता होई, पांख धरावता होई, अवलक्षनों धरावता प्राणियो जे ने आपणे शामाने अस्तन नी सात अंदर केम समावामा आविया तो एना विस्ते आपड़े चर्चा करिये तो तेओ मेरू दंड धरावे छे अने प्रुष्ठ बाजुए पोलू चेता तंत्र धरावे छे अवा एक सर्खा लक्षणों धरावता हुआने कारणे तेओने एकत ग्रुपनी अंदर म मुकवामा आविया छे भले पची ते मनुष्य होई के पची अलग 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 प्रकार ना देड़का होई साप होई तमामने अनी अंदर समाविस्त करवामा आवियो छे तेओना बाहिय लक्षणों तेमज आंत्रिक लक्षणोंने आधार तेओने एनी अंदर वर्गी क्र तो केटलाक समान लक्षणो धरावता वर्गोग ने विभाग तरीके उडखाता उच्ची कक्षाना दरज्जानी अंदर पण आपणे मुखिये छे वनस्पती नी अंदर अलग दलग विभागो छे पुषप धरावे छे के वनस्पती पुषप नथी धरावती तेने आधारे ते उने अलग अलग ग्रूप मां मुखिये छे पुष्प न धरावती होए तो ते वनस्पतिने ओ पुष्पी पुष्प धरावता होए तो तेने सो पुष्पी नियंदर आपणे वर्गी क्रुत करिये छे पुष्प नहीं धरावे, तेवी वनस्पतियों विशे आपड़े चर्चा करिए, तो कई वनस्पति हशे मित्रों, तो एनि अंदर लील, फूग, लाइकेन, एक अंगी, द्वी अंगी, त्री अंगी, आवधी वनस्पतियों यंदर आपड़े पुष्प जोई सकता न थी, तेवी वनस्पतियों आपड़े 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 पुष्प उद्भाव, सरड ताती जोई शकिये छे, एनि आपड़े सो पुष्पीन यंदर वर्गी क्रुत करिये छे, हवे आपड़े सौथी उच्चे कक्षानों दरज्जों एटले के स्रुस्टी विशे चर्चा क सौथी मोटावा मोटी एटले के सजीव स्रुस्टी परन्तु एने आपड़े विभाजित करिये सजीव स्रुस्टी नियंदर वनस्पति स्रुस्टी अने प्राणी स्रुस्टी नियंदर आपड़े ने विभाजित करता होई एछे, तेना महत्वाना लक्षणों ने आधार के वनसपती हसे तो ते खोराक पोतानो पोतानी जाते बनावेछे प्रका संस्टेशन नी क्रिया करेचे हवा मानका नो कार्बन डायोकसाइड वापरी शके छे ओक्सीजन ने मुक्त करी शके छे मूड धरावेचे जमिन माथी पाणी शोसी शके छे अवा बदा लक्षणोंने आधारे तेने वनस्पति स्रुष्टी नी अंदर मुक्यावामा आवे छे अने जे सजीवो पोते पोतानो खर आक पोतानी जाते नथी बनावी शकता बीजा प्राणी ओपर डिपेंडन्ट छे तेवास अजीवोने आपड़े प्राणी तरीके ओडखाव्या इने प्राणी स् आकरुदीमा आपणे जोये तो जाती थी लैस रुष्टी सुधीनो वर्गी करणीय कक्साओ चड़ता क्रमनी अंदर बताववामा आवेली छे औने आ कक्साओने आधार एन वाईग्नानिक नामो पण आपफामा आवेला छे औने वाईग्नानिक नामो ना अभ्यास माटे क्रमिक छ्रैनी अनि अंदर उपकक्साओने विक्सावमा आवी छे आनि अंदर आपणे दिमे दिमे आगण वधिये तो सर्खा लक्सणोंनी तरफ जेम जेम आपणे आगण वधिसू तेम तेम एनी संख्या घटती जाई छे सुरूस्टी थी प्रजाती तरफ नीचे नी तरफ जई सू तो संख्या वधिती जशे आम उच्य कक्षाए एक वर्गक नो एज स्तरे बीजा वर्गक साथे नो संबन नकी करवानी अंदर मुष्केलियो वधू पड़ती होई छे अने वर्गी करण नी समस्य वधारे जटील बने छे अहीं आपड़े कोस्टक नो अभ्यास करिये मित्रों जेनी अंदर घर माखी मनुष्य आमबो अने घौँ जेटला किटलाक सजीवोना वर्गी करण विसे आपड़े चर्चा करीशू तो पहला आपड़े जो ये मनुष्य विसे मनुष्य नो वईग्नानिक नाम छे होमो सेपियंस जेनी अंदर होमो ए नी प्रजाती थाई अने सेपियंस ए नी जाती थाई छे ते होमो नीडी कूड नी अंदर समाविस्ट छे एनु गोत्र प्राइमेटा छे ए सस्तन वर्ग नी अंदर समाविस्ट छे अने मेरु डण्डी एटले के मेरु डण्ड धरावेचे जीवनना कोईपन तबक्कानी अंदर आपने मेरु डण्ड धरावीएचे अन्ने आपड़ी अंदर मेरु डण्ड नुस्थान कर्वड स्तंभे लाई लिदू तो आपने मेरू दंडी समुदाईनी अंदर आविये, वर्ग आपड़ो सस्तन छे सामाटे, कराण के आपड़े स्तन धारी प्राणी ओछिये, सरीरूप पर रूमाटी धराविये छे, बच्चाने जन्मा आपिये छे, औने मादा ए बाड़कने दूद पिवड़ावी, औने तेने पोषण पूरू पाड़े छे, अवालक्षणोंने कारणे आपड़े सस्तन वर्ग नी अंदर समाविस्ट छिये, त्यार पाची बीजिव जोईये आपड़े घरमाखी विशे, घरमाखी नुँ वैग्नानिक नाम छे मस्का डोमेस्टिका, मस्का ए एनुई प्रजात हशे, अने डोमेस्टिका एनी जाती बने छे, एनुँ कूड ए मस्कीडी छे, गोत्र एनुई डिप्टेरा छे, ए वर्ग कीटक नी अंदर समाविस्ट छे, अने एनुँ समुदाई संधी पाद छे, सांधा वाडा उपांगो धरावे, तेथी आपड़ेने संधी पाद आपड़ेने दाखल करवामा आवेल छे, त्यार बाद वनस्पतिवनों एक्जांपल जो आपड़े जोए, तो आबो, आबानु वैगना निक नाम छे, मैंजी फेरा इनी प्रजाती छे, इन्डीका इनी जाती छे, एनु कूड एना कार्डी एसी छे, गोत्र सेपिन डेल्स ए द्वी दड़ीमा समाविस्ट छे, द्वी दड़ीमा सामाटे कारण के ब्य बीज पत्र धरावे छे, एनु मूर तंत्र सु विक्सित छे, जमिन मा उंडे सुधी उत्रेलू छे, अवा घणा कारणे, तेने आपड़े द्वी दड़ीमा समाविस्ट करिये छे, समान जाला अपने आपने आवरुत बीजदारी नें प 2022 थे भरी नंद दम. समाविस्ट करीशूं। त्यार बाद घौं। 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 एक वर्षाईव वनस्पती छे। तेना परणों समांतर शीरा विन्यास थरावे छे। अवबधा कारणों सहर तेने एक दाडी मा समाविस्ट करया छे। अने तेना बीज पन धंकाएला होवा दी तेने आवरुत बीज धारी वनस्पती तरीके उड़किये छे। एवी पन आवरुत बीज धारी वनस्पती तरीके उड़किये छे। आम चोकस लक्षणोंने अधारे दरेक सजीवने अलग-अलग क्रीते वर्गीक रुत आपणे करिये छे। अने देनी माटे आ नियमों अने आ पध्धतियोंने आपणे ध्यानमा राखवी खुब ज़रूरी बनित चे। तो वनस्पतीयों, प्राणीयों, औने अन्य सजीवनी विविद जातियोंनी वर्गीकरण ये अभ्यास आपणे क्रुशी विद्यामा, वन विद्यामा, उध्योक्षेत्रे। अने सामनी रीते जयविक्स रोतों औने जय विविद्त्तानी जाडवनीनी अंदर प्रकार ना अब्यास माटे सजीवोनु साच्यू वर्गी करण अने ओड़क विदी नी जरूर्यात उभी थती होई छे। सजीवोनी ओड़क विदी माटे प्रकार प्रयोक्षाणा अने क्षेत्र अभ्यास नी जरूर्यात पड़े छे। तो एनी माटे प्रयोक्षाणा अत्वादो ख्षित्र अभ्यास करवो पड़े छे। वनस्पति अने प्राणियोंना वास्तविक नमुनाओनों संग्र पन जरूरी छे। केटलिक वनस्पतियों एवी हशे के अमुकृतुनी अंदरज पुष्पा उद्भव थता हशे। ते वी वनस्पतियोंनों पुष्पा उद्भव न थता होई। ते वासामा ये अभ्यास जो करवो हशे। ते वनस्पतियों नमुनाओने जो आपड़े संग्र करी राख्या hoई। ते आपड़े एनु अभ्यास सरड ताथी करी शक्ये छे। अथवा तो अहियाति बैठा बैठा दूर ना विस्तारोनी वनस्पतियों अभ्यास करू धो हई। प्रोसिक्सन माटे आ प्रकारनों अभ्यास पायारूप अने खुबज आवश्यक अभ्यास बनी गयो छे इड़ले के जो आपड़े आ वर्गीकरणनों अभ्यास करी शूं तो अज आपड़े तेना विसे वधुने वधु माहीतियों मेडवी शक्ये अने नमुनाओनी साथे साथे आ माहीतियों संग्र पण आपड़े करी शक्ये जेथी नजीक ना भविश्यनी अंदर ए अभ्यास माटे नमुनाओनु परिरक्षण करी शक्ये छिए वाइग्नानी कोई नमुनाओनी साथे साथे माहीतियोना संग्र औने परिरक्षन करवानी येटलिक पध्धतियो औने तक्नी कियोनु उत्पन्न करीछे प्रस्थापित करीछे जैना द्वारा आपड़े आ नमुनाओना उपयोग करीशक्ये छीए अहीं आपड़े आकरुतिनी अंदर एक वनस्पती संग्र हालाई बत्तावियो छे आकरुतिन अंदमे जोई शकोच मित्रो के अलगलग कबाट से अन्यानी अंदर आखा अलगलग वनस्पतियोना नमुनाओने संग्र करवामा आविया छे तो आ नमुनाओने कई रीते बनावामा आवे छे अने कई रीते तेने राखवान है साच्चवामा आवे छे तो तेना विसे आपड़े चर्चावो करीशू वनस्पती संग्रहा लईनी अंदर वनस्पती ना नमू नाओ जेने आपड़े हर्बेरियम तरीके उडखिये छे जेने कागल उपर शुषकन, दाबन, परी रक्सन करेला वनस्पती ना नमू अनाओने संग्रा करवामा आवतु होई छे अहीं केवी रिते हर्बेरियम बनावामा आवे तो तेनी आपड़े थोड़ी चर्चाव करिये मित्रों के हर्बेरियम बनावा माटे तमारे कई-कई वस्तु होवी जोई है केवा केवा क्षेत्रों नी मुलाकातों लेवी पड़े, कई-कई वस्तु हो साथे राखवी जोई है, तो एना विच्छे आपड़े चर्चा करिये, हर्बेरियम मना माटे तमारे कोई पन एक क्षेत्रों नी मुलाकात पर गया होई, तिया अमुक वनस्पती जे दुरलब तिया वनस्पती ना नमुना ने आपड़े व्यवस्तित रिते कातर्थी पुष्प वाड़ेऊ डाड़ी ने आपड़े कटिंग करवी पड़े चे, तियार बाद एने आपड़े ब्लोटिंग पेपर नी अंदर वनस्पती ने व्यवस्तित रिते गुलाब के अन्य थूज जहां के अन्य वनस्पतिने घणिवर राखता हो ये चे ते रिते एने पर राखवानी हो ये चे बेत्रण दिवस भाद ए ब्लोटिंग पेपर ने चेंज करवामा आवे चे ब्लोटिंग पेपर ए वनस्पतिने अंदर रहेला भेजने शोशी ले चे वनस्पतिने ड्राई करे प्रेस करीने राखवामा आवे छे एनी वनस्पती व्यवसीत रिते सिधी लाइन नी अंदर गोठवाई शके त्यार बाद परी रक्सन एटले के एनी उपर किटलाक द्रव्यों नो छंटकाव करवामा आवे छे जेती एन नमुना उपर फूग के कोई अन्य द्रव्यों एकत त्रितनो थाई येती वनस्पती ने बच्चावामा आटे अवा कोई पाण द्रव्यों नो छंटकाव करवामा आवे छे जेनी मैटे HGCl2 मर्क्यूरी क्लोराइट जेवर असायनो वापर वामा आवता होई छे अने वापर ये बाद आ जे नमुनाओ छे आ नमुनाओ ने च चोककस रीते चोककस साइजनो पुठु जेने आपणे हर्बेरियं सीट तरीके उडखे जेनी निश्टित साइज 11.5 थी 16.5 इंचु होई छे त्यानी उपर ए वनस्पतीना नमुनाने राखवामा आवे छे अने नमुनाओ नो एनी उपर आरोपण करवामा आवे छे बाद तेना जमणी बाजुना खुणा उपर ए वईगना निक नाम क्या थी मेडवामा आवे जो एनू वर्गीकरन शक्किया होई तो ते तेनू प्रचलित नाम तेनी नोंद एटले के निकोई स्थानिक नाम होई एनू कोई स्थानिक उप्योग होई तो तेना विसे पन त तेना फोटोग्राफ साथे लेवामा आवता होई छे जेथी ए ज्यारे वनस्पती जीवन तवस्थामा हती त्यारे कया रंगना पुष्पो धरावती हती तो ते विसे आपड़े माहीती मेडवी शक्किये एनू एक्जेट लोकेशन जोई सक्किये वगेरे माटे अवा परगी करण पधतियो द्वारा एने निश्चित का बाटोनी अंदर गोठावामा आवता होई छे आरी ते वनस्पतीनो संग्र थाई छे औने केटलाक वनस्पतीना नमुना एवा होई छे जे खुब डेलिकेट होई छे तो तेने संग्र करवा माटे फोर्मेलीन जेवा रस अंदर तेने राखवामा आवे छे काचीनी सीसी अत्वातो बोटल वगेरीनी अंदर तेने राखी औने वनस्पतीना नमुनाओनो आरी ते संग्र करवामा आवे छे आ संग्र करेला नमुनाओने आपड़े लोंग टाइम सुदी ज्यारे पन अभ्यास करवो होई ते आरे वनस्पती नी अंदर आवा नमुनाओ बनावामा आउता होई छे आनी नमुनाओ पर संग्र करवानी तारीक जग्या तेनु अंग्रेजी नाम तेनु स्थानिक नाम तेनु वनस्पती सास्त्रियन नाम एनु कूड कोणे एने संग्र कर्यू छे एटले के संग्र करतानु नाम अने ए विशेनी माहिती पण हर्बेरियम उप्पर लख्मामा आउती होई छे, आ हर्बेरियम द्वारा एटले कि आ वनस्पती संग्रालायो ए त्वरीत संदर्ब तरीके हमेशा कारियरत होई छे अवे आपड़े वाद करीसु वनस्पती उद्ध्यानो विशे, वनस्पती उद्ध्यानो एटले के जीवन्द नमुना आउनो ज्यारे आपड़े अभ्यास करवो होई, त्यारे आपड़े बोटनिकल गार्डन्स न अभ्यास करवो जरूरी बनी जतो होई छे, ओड़क विद अने वनस्पती उद्यान ए सामान्य जन्ता माटे पण एक उत्सुपतानी जग्या बनी जती होई छे ज्या विहार तेम ज विविद्यार्थियो माटे स्टडी माटे नी पण विविद व्यवस्थाओ करवा मावी होई छे त्या पण वनस्पती संग्रहा लएयो माईक्रोस्कोप वगेरे जेवी लैपसु भी धाओ तेसी वाई पुस्तकालायो वगेरे पनत्या स्थापवाम आवया होई छे जेती वनस्पतीनो सिधो रेफ्रेंस तिया मड़ी जाई छे वनस्पतीना चार्ट, फोटोग्राफ वगेरे माहितीयो वनस्पतीना अध्ययन माटे नाई जरूरी तमाम सामगरियोनी व्यवस्ता अवा उद्ध्यानों मा करवामा आवेली होई छे अवा किटलाक विशिस्ट वनस्पती उद्ध्यानों आये बीजी ध्वारा नोंधवामा आवया छे इंडियन बोटनिकल गार्डन एसोशेशन नी अंदर अवा आटसो थी पण वधारे गार्डनों नोंध करवामा आवेली होई छे द्यमांथी केटलाक जानी ता गार्डन विश्यापड़ चरचा करिये तो क्यू गार्डन जे इंगलेंड नी अंदर आवियो छे इंडियन बोटनिकल गार्डन हावरा कलकत्तामा आवियो छे तेसीवाई नैश्नल बोटनिकल रिसर्च इंस्टिट्यूट जे लखनाउनी अंदर आवियो छे आबदा एकुब जानी ता वनस्पति उद्ध्यान छे तेसीवाई गुजरात नी अंदर डांग नी अंधिल्यामा आवेलू वगई बोटनिकल गार्डन एपन एक जानीतु प्रसिद्ध वनस्पति उद्ध्यान छे वनस्पति उद्ध्यान नी अंदर अलग-अलग विभागो पाडवामा आविया होई छे आ अलग-अलग विभागो नी अंदर अलग-अलग अवशदिय वनस्पतियों क्रेक्टस हाउस, फोर्नरी, ओर्कीडियम, कुत्रिम जडासयों, ओर्केडियम हाउस वगेरे अलग-अलग सुविधाओ त्यां पूरी पाड़ी होई छे, जे थी वई रणस्पति वी से लाइव नमुनाओनों अभ्यास आपड़े सरड ताथी एकत जग्याए करी शक्ये छे केटलिक दुरलब वनस्पतियो, ने तियां चोकस वातावरन पुरुपाड़ी औने उछेरवामा आउती होई छे, तियां ग्लास हाउस, कंजर्वेटरी, एनी अंदर एने योग्या वातावरन औने परिरक्सन द्वारा, जीवन्त वनस्पतिने साचेवामा आउती होई छे तेने जरूरी एवो कुद्रती वातावरन अही पुरुपाड़वामा आउती होई छे, चाथे साथे हर्बेरिया, औने वगेरे वयवस्थावो पन अही पूर्णा परवामा आवी होई छे आगड़चरचा करी सुँ, आपणे संग्रहालाई विशे, संग्रहालाई एडलाके जीवसास्तिरिया संग्रहालाई मा सामानिय रीते शाडा औने कोलेजुजेवी शाइक्षाणिक संस्थाओ अवा संग्रहालाईयो स्थापती होई छे जेने आपणे सामानिय रीते म्यूजियम तरीके उडखिये छे अवा म्यूजियम नी अंदर वनस्पती, प्राणी औने केटलाक अश्मियोना नमुनाओने एकत्रित करवामा आवता होई छे अने एनों अभ्यास करी अने एनों संदर्व गरंथ तरीके आपणे उपयोग करी शक्किये छे अहीं मोटा-मोटा खोखा, काचिनी सीसी, बल्नियों एनी अंदर यथावत सितीमा नमुनाओने राखवामा आटे संग्राहक्त्राओन एटलेके प्रिजर्वेटिव, तरीके फोर्मेलीन जेवा रसायनों उपयोग करी अने तेने त्या राखवामा आवतु होई छे वनस्पतियों अने प्राणियोंना सुका आयेला नमुनाओने पन साचवामा आवे छे आ नमुनाओनी अंदर किटको माटे आखो किट बोक्स तयार करवामा आवे छे जेनी अंदर किटकोने पीन मारी अने नाना बोक्स नी अंदर जेते परिस्तिती तीनी अंदर एन मुरुत देहोंने लोंग सम्मे माटे राखवामा आवे छे पक्षी अने सस्तन जेवा प्राणियोना शरी नी अंदर स्टफिंग करवामा आवे छे स्टफिंग येटले अंदर रहेली मास पेसियोने दूर करी दे धर्मिक अंगोने खडी अने नियंद रू, उन, वनस्पतियो न भूको अन्य संग्राहको वगेरे भरी लांपा समय सुधी साच्वी राखवानी प्रक्रिया अहीं करवामा आवे छे एसी वाई म्यूजियम नी अंदर कंकाल ग्यालरी पन राखवामा आवे छे अलग अलग प्राणियोना कंकालो त्यां राखवामा आवे छे अने जानी ता केटला ग्रंथो अने प्राणियो पक्षियो अने वनस्पतियो विसेनी अलग अलग मही तियो आपडने त्यां पूरी रिते मडी रेती होई छे હવે આપણે ચરચા કરીશું પ્રાણી ઉધ્યાન વિશે કે પ્રાણીઓને પોતાના કુદ્રતે નિવાસ્થાન જેવીજ વ્યવાસ્થાઓની અંદર એને રાખવામાં આઉતુ હઈ હોય છે તેના પ્રાક્રતીક નિવાસ્થાનોની અનુકુડતા હશે બાળકો આ ઉદ્ધયાનોની મુલાકાતલે અને પ્રાણી સંગ્રાલાય તરીકે આપણે ઉડકીએ છે જેને આપણે જૂલ કઈએ છે આ પ્રાણી ઉદ્યાનોનો હેતુ પ્રવામ આવ્યા હોઈ છે જેથી તે પણ અહી સરણ્તાથી કરી શકાઈ છે અહીં એક પ્રાણી ઉદ્યાનો એક વિશીષ્ટ સારવાર અને પધ્ધતી ઓદ્વારા તેઓની સંખ્યા પણ જાડવી રાખવાના પ્રયતનો આ પ્રાણી એની સમાન્તાઓ અને અસમાન્તાઓ ને આધારે ઓડક વિદી માટે ઉપ્યગમાં લેવાતો બીજા વરગે કરીણીં આય પણે મદદ્રુક થઈ જાઈ છે તો આઈની એક ઓડક ચાવી નું એક તબક્કો કઈ શકી એક ઓડક વિદી કઈ શકીએ ઓડક ચ જંમા આપે છે કે ઇંડા મુકે છે તો આ એક લક્ષણ એવિરોધા બાશી લક્ષણ થયું અને આ લક્ષણ માથી એક જંમા આપે છે એટલે ઇંડા ઉકે છે તે લક્ષણ એવિરોધા બાશી લક્ષણ થાઈ છે અને એસ વિકાર્ય બને છે એ એ સાંધા વાળા ઉપાંગો ધરાવે છે તેથી તેને આપણે સંધી પાદની અંદર સ્થાન આપ્યું છે જઈર અડસ્યું એ ઉપાંગો કે સાંધા વાળા ઉપાંગો એઉં કોઈપણ પ્રકાની વસ્તુનો ધરાવતું હવાંથી તેને અસવિકાર્ય બંતા લક્ષણ નું વરગી કરણ એ આગણ નીતું હાઈ છે આરિતે ઓડક વિધી દવારા લક્ષણોની જતા જઈએ તેમ તેમ ગોત્ર કૂડ પ્રજાતી જાતી વર્ગ સમુધાઈ છ્તી એરીતે ધીરે ધીરે ક્રમષરહ માટીયલ હોય એને આપણે માર્ગ દર્શ્રીકા તરીકે ઓડ ખીશું કૂડ પ્રજાતી જાતીયો જેવી વર્ગી કર તરીકે ઓડ ખીએ છે વદારે ઉંચાઈ હશે તાપણે એને વ્રુક્ષની અંદર સમાવિશ્ટ કરીએ છે એલે કે આ રીતે વરીક્રણ કરી અને તમામ યાદી આપણે બનાવીએ એને આપણે ફ્લોરા તરીકે ઓડખીએ છે પરીચઈ વિદીની અંદે ખુબજ મદદ્રુપ થતા હોઈ છે આમ વનસપતીઓ ની યાદી એ આપેલ વિસ્તારમાં વનસપતીઓ નું ક કરતી હોઈ છે તે રીતે પરીચે પુસ્તીકા તો પરીચે પુસ્તીકાની અંદર જે જાતીઓ છે તેમને નામની ઓડક માટેની મહીતીઓ ને આપપામા આવે છે અને લગું પુસ્તીકાઓ ની અંદર કોઈ એક વર્ગની મહીતીઓ સજીવ હય એનો ઓડક વિદી આપણે કરી સકીએ છે અને ની ઓડક વિદી દવારા જેતે સજીવનું વર્ગી કરણ કરી અ આપણે આ ચેપટર ની અંદર સજીવના લક્ષણો સજીવો અલગ લક્ષણો ની અંદર કઈ રીતે સામર્થ્યતા ધર આવે કઈ રીતે આપવમાં આવે છે તેની કઈ પધધતીઓ છે નામ આપવમાટે ની વિવિધ રીતો વિશે ચર્ચા કરી તેને રાખવા માટે તેને સાચેવા માટેની પધધતીઓ વર્ગી કરણની રીત વર્ગી કરણની વિવિધ કખ્શાઓ તેને કરાદરાગ જો કે જારે નામ કરણ થાય ત્યારે પ્રથમ નામ એ પ્રજાતી અને દ્વિતીએ નામ એ જાતી તે રીતે ક્રમ શહ અલગ અલગ વનસ પતીઓ વિશે વાદ કરીએ જેમ કે હેલીએનથસ એનસ એટલે કે સૂરીય મુખી કોઈ પણ સજીવને જારે નામ આપવમાં આવે ત્યારે લેટિન ભસામાના નામ આપાય છે અને બે નામ આપવમાં હોઈ છે તેના વિશે આપણે આ ચેપટર માં અભ્યાસ કર્યો અહીં આપણે હર્બેર્યમ વિશે થોડિક ચર્ચા ક હર્બેર્યમ નમુનો લેવામાં આવે છે એક કત્ર કર્યાબાદ બ્લોટિં પેપર ની અંદર એને મૂકી અને આ હર્બેર્યમ ને વર્સો સુધી આપણે સાચવી શકીએ છીએ હર્બેર્યમ પત્ર ની સાઈસ 11.5 થી 16.5 જેટલી હોઈ છે એની ઉપર વિસીસ્ટ પ્રકારની બધી નોંધ આવેદી હોઈ છે જેમ કે અહીં આપણે જોઈ શકીએ છે કે વઈગની અને અંગ્રેજી નામ પર આની અંદર લખ્વામાં આવતુ હોઈ છે ઠેંક્યુ બેરી મચ્છ